नमस्कार दोस्तों आपका सवागा था आपके अपने YouTube चैनल STG के स्टट डीपर आज के सवाल कुछ इस परकार है, इन सभी सवालोंबर जो आप जानने के लिए वीडियो के पूरा देखते रहिए चलिए शुरू करते है आज की वीडियो चाय पीने से पेट में गैस क्यों बनती है? दोस्तों बहुत से लोग सुबह उठते ही सबसे पहले चाय का सेवन करते हैं खाली पेट चाय पीने की आदत आपको बिमार कर सकती है कभी भी खाली पेट चाय ना पिएं अगर आप ऐसा करते हैं तो आगे से खाली पेट चाय पीना बद कर दें वरना आप गंबीर रोगों की चपेट में आ सकते हैं खाली पेट चाय पीने से शरीर को काफे नुक्षान होता है क्योंकि इसमें मौझूद टैनिन्स पेट के एसिड को बढ़ा देता है जिससे भूख की कमी, पाचन किरिया की गडबडी, सीने में जलन, गबराट और चिडचड़ापन आदी शहीत और भी कई प्रोबलम बढ़ा को बढ़ा सकती है खाना खाने के बाद चाय पीने से क्या होता है दोस्तों कई लोगों को चाय पीने का काफी शोक होता है वैना जाने दिन में कितनी कप चाय पी जाते हैं इन लोगों को खाने के बाद भी चाय की जरूरत होती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि खाने के बाद चाय पीना आपको के लिए कितना खतरनाक साबित हो सकता है आपको कभी भी खाने के बाद चाय नहीं पीनी चाहिए क्योंकि इसमें आपका शरीर खाने में मुझूद पोशक ततुओं को ठीक से अवसोशित नहीं कर पाता ऐसे में शरीर के अंदर कई तरह की बिमारिया हो सकती है बोजन और चाय के बीच में कम से कम एक गंटेगा अंतर जरूर रखें कुछ लोग रात को सोते समय चाय का सेवन करते हैं अगर आप सोते समय चाय पीते हैं तो आपको नीद ना आने की समस्या हो सकती है एक सोद के मताबिक दो फैर के बोजन के बाद चाई पीने से दिल से समधित बिमारिया हो सकती है खाना खाने के बाद चाई पीने से बीपी का खत्रा बढ़ जाता है क्योंकि चाई में काफिन होता है खाना खाने के बाद चाय पीने से शरीर आइरन को अब्जर्ब नहीं कर पाता जिससे खून में हीमगलोबिन की कमी होने लगती है इससे एनीमिया की समिश्य पैदा हो सकती है इसलिए कभी भी खाने के साथ या बाद में चाय नहीं पीनी चाहिए एक दिन में कितनी चाय पीनी चाहिए दोस्तो बारत में ज्यादातर लोग चाय के आदी हैं कुछ लोग तो दिन में आट-दस कप चाय यू पी जाते हैं जैसे कुछ लिया ही नहीं लेकिन क्या आपको पता है कि हमें एक दिन में कितनी कप चाय पीनी चाहिए दोस्तों यह मेरी अपनी राय है, सहमत हो तो अच्छा है, नहीं तो बुरा मतमाना, हमें किसी को भी चाय तो पीनी ही नहीं चाहिए चाय पीने के नुक्षन ज़्यादा हैं और फायदे कम होते हैं लेकिन फिर भी अगर आप चाय के सोकीन हैं, तो आपको दिन बर में एक या दो कप चाय पीनी चाहिए ऐसा मानना है कि एक दो कप चाय पीने से हमारे शरीर पर ज़्यादा परभाव नहीं पड़ता nutrition भी कहते हैं कि दिन में एक दो कप चाय पीना ठीक होता है इससे सवास्ते पर अधिक प्रतिकुल पर भाव नहीं पड़ता लेकिन इससे ज्यादा चाय पीने से आपके सरीर के लिए नुक्सान दायक साबित हो सकता है ज्यदा चाय पीने से हमारे 75 तंतर को यह बिगाड़ देती है इसे पीने से भूग कम लगती है चाय में एसिट पाया जाता है जो हमारे पेट और सीने में जलन पैता करता है अगर आप स्ट्रांग चाय पीने के आती हैं तो जल्दी इस आधत को बदलिए क्योंकि इसमें टैनिन की मादरा बढ़ जाती है जो शरीर में मौझूद आयरें के साथ रियक्ट कर जाती है दोपर के खाने के बाद कभी भी चाय ना पीएं जिन लोगों को हाई बलड प्रेसर रहता है उन्हें चाय का सेवन बंद करना चाहिए चाय उनके लिए जाता फाइदे मंद होती है जिने लोग बलड प्रेसर की समस्या होती है आखिर में सभी समस्याओं से बचने के लिए आप चाय मेचीनी की जंगे गुड का इस्तिमाल कर सकते हैं साथ ही दूद वाली चाय पीने से बेटर है कि आप ग्रीन टी का सेवन करें खाली पेट चाय पीने से कौन सी बिमारी होती है दोस्तों ऐसा कहें कि बेट टी का चलन सिर्फ सेरो तक्सीमित है तो यह कहना बिल्कुल गलत है आज गर लोग गाउं में भी सुबह सुबह चाय को बेहत पसंद करते हैं लेकिन आपको क्या लगता है कि यह एक अच्छी आदत है हमारे यहाँ चाय का सेवन एक आदत है यदि आप आपस में बाते करते समचाय कि उसक्या ना ली जाएं तो कुछ अधूरा सा लगने लग जाता है देश की लगबग 80-90 फिसदी जनता सुबह सुबह खाली पेट बैट टी का सेवन करती है खाली पेट चाय पीने से पितरस के बनने और काम की प्रकरिया पर अशर पड़ता है इसकी वज़े से मिचली आ सकती है और गबराट मैसूस हो सकती है खाली पेट चाय पीने वालों को अलसर और हाइपर एसीडिटी होने का खत्रा रहता है क्योंकि खाली पेट गरम चाय पीने से पेट की अंदरूनी सतय में जखम होने की आशंका बढ़ जाती है खाली पेट चाय पीने वालों की बाइल जूस की प्रकरिया एनियमित हो जाती है जिससे आपको उल्टी, मिचली, गबराट जैसी समझ्याई हो सकती है मना जाता है कि बलैक टी सेथ के लिए अच्छी होती है और इससे वजन भी कम होता है लेकिन खाली पेट बलैक टी पीने से पेट खूल जाता है और भूग नहीं लगती खाली पेट चाय पीने से सकेलेटल पलोरोसिस नाम की बिमारी भी हो सकती है यह बिमारी हडियों को अंदर ही अंदर खोगला कर देती है इस बिमारी से शरीर में अर्थराइटिस जैसे दर्द होने लगता है इसलिए खाली पेट कभी भी चाय ना पिए इसके साथ बिस्कुट तोस्ट लेना बेतर होता है चाय पीने की लट क्यों लग जाती है दोस्तों सुबह आँख खोलने से लिएकर रात में सोने तक ज़्यादा तर लोगों की दिंचरिया में चाय की महत्तो पुर्ण भूमी का रहती है अगर चाय ना मिले तो दिन ही वेकार माना लिया जाता है इसी कारण कुछ लोगों को चाय पीने की लट हो जाती है वे दिन पर कम से कम आठ दस कब चाय तो पी ही जाते हैं लेकिन अधिक तर चाय पीने के काफी नुक्षान होते है दोस्तों काफी की तरह चाय में कैफिन होता है और इसलिए नियमित रूप से बहुत अधिक मातरा में सेवन करने पर चाय की भी लट लग जाती है कैफिन ब्रेन में कुछ रिसेप्टर्स को अवरूद करता है जिसे डोपामाइन और एंड्रोफिन नाम के हार्मोन्स की अतिरिक्त मातरा रिलीज होती है चाय पीने वालों को एक अलग ही खुशी का अनुबह होता है और यह खुशी दीरे दीरे चाय की लट बन जाती है रिसर्च की मानिय तो अगर कोई वैक्ति 3-4 कप चाय पीता है तो उसमें सरीरी ग्रूप में चाय की लट की लग सन नजर आते हैं अगर चाय की लट लग जाए तो वैक्ति वो एंजाइंटी मैसूस होने लगती है स्ट्रेस का लेवल बढ़ जाता है और बैचाय निया का बराट मैसूस होने लगती है दोस्तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो किरपा चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना धन्यवाद दोस्तो नमस्कार जैहन्द